पतना में दो लड़कियां एक दूसरे की प्यार में इतना पागल हैं कि अपने समाज से लड़ रही हैं और अपनी सुरक्षा की गुहार लगा रही हैं दोनों ने पतना SSP मानोजीत सिंग धिलो से मिलकर सुरक्षा की मांग की है दरसल गुरुवार की देर रात पतना SSP मानोजीत सिंग धिलो के आवास पर दो लड़कियां बदहवास हालत में पहुची और SSP से मिलने की बात कहने लगी लेकिन उन लड़कियों के मामले को समझ कर उन्हें महिला थाने भेजा गया जहां उन्होंने अपनी बात रखी दोनों की बातों को सुनकर पुलिस ने उन्हें आश्वासंदे कर लोटा दिया पटना के इंदरपूरी में रहने वाली तनिश्क श्री और श्रया नाम की लड़कियां एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं लेकिन तनिश्क के परिवारवाले उन्हें एक साथ रहने नहीं देना चाहते इन दोनों की दोस्ती पात साल पुरानी हैं तनिश्क श्री का कहना है कि उनके परिवारवाले जान बूज कर अपहरण का मामला दर्ज कर हम लोगों को फसाना चाहते हैं तनिश कश्री ने कहा है कि मैं बालिग हूँ, इसलिए हमें साथ रहने का अधिकार है फिलहाल दोनों की बात सुनकर उन्हें पुलिस ने सिर्फ आश्वासन दिया है अभी किसी तरह की कोई शुकायत दर्जन नहीं की गई है और ना ही मेरे घर वाले की कंसन है और ना ही इसके घर वाले के कंसन है हाँ, पर जब यह मेरे को भुलाई थी PNM कि आओ अभी आओ और मेरे को निकलना है तो मुझे इस पार्टनर मेरे को जाना परा यह मेरा ड्यूटी था तो मैंने उदर गया और फिर इसने बोला कि मुझे अभी के अभी निकलना है तो मैं उदर से इसको लेके निकल गई बट अब इदर बात आ रही है कि इसके फैमिली वाले जैसे अंबर कश्यव इसके मामा हुए और विशाल बर्मा जो की चाचा हुए उन्होंने मेरे फैमिली के उपर किर्नापिंग खेरन हुआ है और उसमें मेरी मा भी उनकी बेटी का तनिश्री का लेकिन ऐसा कोई भी बात नहीं है हम लोग 18 प्लस है और हम लोग का पूरा अधिकार है साथ रहने का तो इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं है और हम लोग अपने मर्जी से गया है पुलिस से यही सपोर्ट है कि हम लोग के जान को खत्रा है काफी बार कॉल करके इसके मामा अंबर कश्यप और विशाल वर्मा हम लोग को धमकी दिये और एक और कोई दीपक नाम के लड़के कंटिनियूसली हम लोग को कॉल करते गया धमकी देते गया करते गया हम लोग करते गया है